नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुनील और आप देख रहे हैं अपना लोकप्रिय यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Sunil Jaswal Bibliophile. दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Himachal Pradesh public service commission के माध्यम से दोस्तों नया Syllabus जो अब जारी किया गया है क्लास थ्री के लिए। यहाँ पे दोस्तों हम लोग TGT ARTS COMMISSION की बात करेंगे कि आपको किस तरह से तैयारी करनी चाहिए। जैसे कि आप पहले तैयारी कर रहे थे सेम वैसे ही तैयारी होगी या फिर किस तरीके से आप लोगों को तैयारी करनी चाहिए कि इस बार जो आपका कमीशन हो वो पास हो जाए। दोस्तों यहाँ पे अगर आप लोग देखेंगे TGT ARTS COMMISSION में दोस्तों क्लास थ्री के लिए यहाँ पे दो पेपर जो अब कर दिए गए हैं। दोस्तों हम लोग पहले भी Syllabus के ऊपर वीडियो बनाया है जिसमें कि हमने गलती से पर्सनैलिटी टेस्ट के बारे में बोल दिया था, इसके लिए हम लोग माफी चाहते हैं। दोस्तों पर्सनैलिटी टेस्ट नहीं होगा। आप सभी को यह भी पता है कि क्लास थ्री के लिए इंटरव्यू जो वो खत्म कर दिया गया, पर्सनैलिटी टेस्ट खत्म कर दिया गया है, तो वहां से हमने गलती से बोल दिया था, इसके लिए हम लोग फिर से माफी जो वो चाहते हैं। दोस्तों यहाँ पे हिमाचल प्रदेश में जो नया Syllabus अभी बताया गया है इसके बारे में चर्चा करेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट चीज दोस्तों, तैयारी करने से पहले अब आप लोगों को पूरा जो नोटिफिकेशन दोस्तों अभी जारी किया गया है उसे आप लोगों को बहुत ही अच्छे तरीके से रीड करना पड़ेगा, चीजों को देखना पड़ेगा। और जो क्लास थ्री के लिए दोस्तों जो Syllabus है उसे तो आप लोगों को एक एक शब्द को बहुत अच्छे तरीके से रीड करना पड़ेगा। दोस्तों Syllabus को अच्छे तरीके से देखना है आप लोगों ने, आपने पैटर्न को भी अच्छे तरीके से देखना है। हालांकि ये जो Syllabus जो जारी किया गया है, नोटिफिकेशन जो जारी किया गया है, ये पूरी तरह से डिफाइन नहीं किया गया है, लेकिन फिर भी दोस्तों यहाँ पे हमें 90% 80% जो Syllabus के बारे में जानकारी मिल रही है। लेकिन जैसे ही दोस्तों हर पोस्ट के लिए अलग से Syllabus जो जारी किया जाएगा तो वहां पे हम तब तक हमें ऑफिशियल नोटिफिकेशन का इंतजार करना पड़ेगा। तो आप लोगों ने अभी तक जो भी आप लोग तैयारी कर रहे हो उसमें थोड़ा सा आप लोगों को चेंज करना पड़ेगा, Syllabus को अच्छे तरीके से देखना है, पैटर्न को अच्छे तरीके से देखना है दोस्तों। और फिर इसके बाद दोस्तों अभी क्या होगा, सही किताबों का चयन करना बहुत ज्यादा जरूरी हो गया है, क्योंकि अगर आप लोग देखेंगे दोस्तों जो मार्क्स की वेटेज है, जो जितने मार्क्स जैसे हिमाचल जीके के थर्टी मार्क्स आ रहे हैं तो उस हिसाब से किताबों का चयन करना पड़ेगा, उस हिसाब से दो, दोस्तों आप लोगों को तैयारी करनी पड़ेगी और आज से ही पढ़ना स्टार्ट करना पड़ेगा। अगर आप लोग सोचेंगे कि नहीं आज तो मैं Syllabus देख लूंगा, आज मैं प्लानिंग कर लूंगा, तो कल से मैं पढ़ना स्टार्ट कर दूंगा, तो ऐसा नहीं होगा दोस्तों। आप लोग स्टार्ट कर दें, साथ साथ में फिर प्लान प्लानिंग करना भी स्टार्ट कर दें कि आप लोग जो अब इस समय ये सब्जेक्ट पढ़ेंगे, ये सब्जेक्ट पढ़ेंगे, उस हिसाब से आप लोग तैयारी करना स्टार्ट कर सकते हैं। दोस्तों शॉर्ट नोट्स भी बनाने पड़ेंगे, ऐसा नहीं होगा अब, अब आपके पास समय जो अब बहुत कम रहने वाला है। जैसे कि मैंने बहुत सारी वीडियो पहले जो मैंने वीडियो बनाई थी इसमें मैंने आप लोगों को पहले से ही बताया था कि आप अपनी तैयारी को कभी भी ना छोड़ें, तैयारी करते रहें। दोस्तों अभी अगर मान लो नोटिफिकेशन जारी की जाती है तो बहुत जल्द आप लोगों को अगर वैकेंसी देखने को मिलती है तो आपके पास समय की बहुत कमी रहेगी। तो दोस्तों आज से अभी से आप लोगों ने तैयारी करना स्टार्ट कर देनी है और जो भी आप लोग पढ़ें उसे रिवाइज करें, अच्छे तरीके से रिवाइज करें, उसके शॉर्ट नोट्स बनाएं दोस्तों। फिर स्टडी टारगेट रखें कि आज आप लोगों ने इन टारगेट्स को पूरा करना है। और दोस्तों यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज यही हो जाती है कि Syllabus आपका टाइम टू टाइम जो है वो कंप्लीट होता रहे। अगर आपका Syllabus कंप्लीट नहीं होगा तो कहीं ना कहीं दोस्तों आपके आत्मविश्वास में कमी आ जाती है, तो इसलिए स्टडी टारगेट भी आप लोगों ने बनाने हैं।
और कोशिश करनी खुद को पॉजिटिव रखने की, खुद पे विश्वास रखने की। दोस्तों ये जो अभी Syllabus जारी किया गया था, तो यहाँ पे अगर आप लोग इसे बारीकी से देखेंगे, हालांकि अगर आप लोग इसे थोड़ा ऐसे देखेंगे तो इतना समझ में नहीं आएगा, लेकिन जहाँ पे बारीकी पर देखने पर आपको क्लास थ्री की पोस्टों के लिए दोस्तों जो Syllabus बताया गया है इसे आप लोग एक बार देख लें। कुछ लाइनें यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक तो पहले दोस्तों ये कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट या फिर ऑफलाइन टेस्ट होगा। In such cases selections will be done by the commission by the subjecting the applicants two type of paper. Two type of paper होंगे दोस्तों आपके पास, जैसे मैंने आपको पहले ही बताया, two type papers having objective type, तो ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Two types paper having objective type, जो आपके पेपर होंगे वो ऑब्जेक्टिव टाइप होंगे। शब्दों का यहाँ पे थोड़ा हेर फेर दिया गया, तो इन चीज़ों को आप लोगों ने बहुत अच्छे तरीके से जो वो देखना है। तो यहाँ पे एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ दोस्तों, applications of two type of paper होंगे आपके, ऑब्जेक्टिव टाइप मतलब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे, नेगेटिव मार्किंग भी होगी, तो इस चीज़ को आप लोगों ने अच्छे तरीके से ध्यान में रखना है कि नेगेटिव मार्किंग भी होगी। दोस्तों पहला जो पेपर होगा इसे सिर्फ आप लोगों ने क्वालिफाई करना, थर्टी फाइव परसेंट आपके मार्क्स होने चाहिए। तो यहाँ पे जो Syllabus है दोस्तों एक बार इसे देख लेते हैं, फिर इससे रिलेटेड हम लोग जो किताबें होंगी, जो इंपॉर्टेंट किताबें होंगी उनको भी हम लोग देख लेंगे। दोस्तों हालांकि मैंने इस Syllabus को पहले से भी डिस्कस किया है, लेकिन अभी मैं यहाँ पे किताबें बताने जा रहा हूँ, तो इसलिए मैंने इन चीज़ों को फिर से आप लोगों को रिपीट कर रहा हूँ। जो गलतियां पहली वीडियो में थोड़ी सी हो गई थी हमारे पास, तो उनको हम लोग यहाँ पे क्लैरिफाई कर रहे हैं। दोस्तों यहाँ पे सीबीटी या ऑफलाइन टेस्ट होगा, एक घंटे का पेपर होगा, सौ मार्क्स का होगा। अब ये नहीं बताएंगे कितने क्वेश्चन होंगे, वन क्वेश्चन या पचास क्वेश्चन दो नंबर के होंगे, एक क्वेश्चन एक हंड्रेड नंबर का होगा। तो यहाँ पे भी थोड़ा सा भी आपको वेट करना पड़ेगा ऑफिशियल नोटिफिकेशन के लिए। जनरल नॉलेज हिमाचल प्रदेश का होगा थर्टी मार्क्स का, तीस नंबर का आएगा। General knowledge of national and international affair, दोस्तों यहाँ पे करंट अफेयर तो आपके पास रहेगा। तो जैसे कि हमने बहुत सारे यूट्यूबरों को भी देखा है और बहुत सारे बच्चे ऐसे भी बता रहे हैं कि जनरल स्टडी जो जीके है उसको भी इंक्लूड किया जाता है। दोस्तों अगर आप लोग देखें तो जीके और जीएस में फर्क होता है। जीएस जो होता है, जैसे आप लोग एचएस का पेपर तैयार करते हैं तो उसमें जनरल स्टडी का वो उस लेवल का रहता है। जीके की बात करेंगे तो जनरल नॉलेज जो आपका जैसे मिसलेनियस के क्वेश्चन होते हैं जो मेन इसमें होता है, इसमें ज़्यादा डीप में नहीं जाते हैं, जीएस में डीप में जाते हैं। हालांकि इन चीज़ों ने इन, इन, इनमें ही इंक्लूड कर दिया गया है। तो फिर भी अगर आप लोगों को यहाँ पे देखें तो हिमाचल प्रदेश का जीके तैयार करना पड़ेगा, जनरल स्टडी जीके आप लोगों को लेके ही चलना पड़ेगा, हिस्ट्री पढ़नी पड़ेगी, पॉलिटिकल साइंस पढ़ना पड़ेगी, इकोनॉमिक्स पढ़नी पड़ेगी, इन सभी subject international affair current affair को भी पढ़ना पड़ेगा। तो इस इस तरह से ये दोस्तों आपका तीस नंबर का होगा। फिर यहाँ पे नॉलेज ऑफ हिंदी लैंग्वेज, तो ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे बिल्कुल क्लियर कर दिया इन्होंने, बीस नंबर का होगा। मैंने पहले भी बताया कि ये बताया नहीं कि किस लेवल का, ये टेंथ लेवल का होगा, प्लस टू लेवल का होगा। इसके बाद बात करते हैं इंग्लिश की दोस्तों, तो ये भी आपके पास ट्वेंटी मार्क्स का होगा। तो टोटली आप लोगों को यहाँ पे थर्टी फाइव मार्क्स जो आपको क्वालिफाई करने के लिए चाहिए। लेकिन दोस्तों आप लोगों ने अच्छे तरीके से तैयारी करनी है। मैंने आपको पहले ही वीडियो में क्लियर कर दिया है कि आपने इसमें जो नंबर है वो अच्छे लेने की कोशिश करनी है, क्योंकि बाद में अगर नंबर आपके किसी के साथ क्लैश हो जाते हैं तो वहां पे प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। जिसके नंबर ज़्यादा होंगे उसी को ही उसी को ही महत्व दिया जाएगा। तो इसलिए आप लोगों ने अच्छे तरीके से इसकी भी तैयारी करनी है। बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे पेपर टू की, सब्जेक्टिव एप्टीट्यूड टेस्ट होगा, टू आवर्स हंड्रेड मार्क्स का होगा दोस्तों, जैसे कि Syllabus में बताया गया। टू टाइप सेट, सेट यहाँ पे बताया गया सब्जेक्टिव एप्टीट्यूड टेस्ट कि जो आपका सब्जेक्ट है, जैसे आप लोग TGT ARTS COMMISSION में है तो दोस्तों आपको सोशल साइंस जो है अच्छे तरीके से रीड करनी पड़ेगी, सोशल साइंस में अच्छे तरीके से तैयारी करनी पड़ेगी। नंबर दो पे दोस्तों आपको साइकोलॉजी जो है उसमें अच्छे तरीके से तैयारी करनी पड़ेगी, फिलोसफी। इस तरह से दोस्तों जो आपका टेट में जो पहले से Syllabus रहता था या फिर आपका TGT ARTS COMMISSION में जो पहले से Syllabus रहता था जिसमें कि पहले क्वेश्चन कम रहते थे लेकिन अभी आपको क्वेश्चन ज़्यादा देखने को मिल सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों आप लोगों ने इसे अच्छे तरीके से तैयार करना है कि जो आपका सब्जेक्ट है, चाहे वो हिस्ट्री है, पॉलिटिकल साइंस, ज्योग्राफी, इन सभी को, सोशल साइंस को अच्छे तरीके से आप लोगों ने तैयार करना है और साथ ही साथ दोस्तों आप लोगों ने साइकोलॉजी को भी बहुत ही अच्छे तरीके से तैयार करना है। तो ये आपके पास हंड्रेड मार्क्स का होगा और यहाँ पे दोस्तों रिटर्न पेपर होगा, पर इसमें ये नहीं होगा कि आप लोगों को हंड्रेड क्वेश्चन दे दिए गए तो उसमें आपको सब्जेक्टिव जैसे कि एच एस के पेपर की तरह लिखना पड़ता है, वैसे नहीं लिखना पड़ेगा, ऑब्जेक्टिव टाइप ही रहेगा। तो ये जो मैं यहाँ पे आप लोगों को क्लियर करना चाहता था। और दोस्तों यहाँ पे रेशो के बारे में बात की है और इसके बाद दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट चीज, जैसे कि मैंने आप लोगों को पहले ही बताया था, final order of merit shall be determines the according with the highest marks score in the paper second. तो यहाँ पे जो आपकी मेरिट बनेगी वो पेपर सेकंड के अकॉर्डिंग ही बनेगी। पेपर सेकंड में जिसके ज़्यादा नंबर होंगे दोस्तों उसी को ही सिलेक्ट किया जाएगा। तो यहाँ पे ये हमारे पास था। अब यहाँ पे हम लोग ज़्यादा नहीं इसके बारे में चर्चा करेंगे। अब चलते हैं दोस्तों किताब किताबों के बारे में। हिमाचल प्रदेश की जीके की बात करेंगे तो दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे क्लास थ्री का पेपर अगर आप लोग तैयार कर रहे हैं, हिमाचल जीके की बात कर रहे हैं, तो हिमाचल दर्पण जो वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बुक है, इसे आप लोगों ने अच्छे तरीके से तैयार करना है। जैसे चाहे इसमें नदियाँ हो, चाहे इसमें ग्लेशियर के बारे में बोला गया है, घाटियों के बारे में बोला गया है, झरनों के बारे में बोला गया, पुस्तकों के बारे में बोला गया है, फेमस पर्सनैलिटी के बारे में बोला गया है। दोस्तों हिमाचल प्रदेश में सबसे बड़ा सबसे छोटा, तो इन सभी चीज़ों को आप लोगों को बहुत अच्छे तरीके से तैयार करना पड़ेगा। जोगटा अकेडमी की बुक को साथ में कंबाइन करके लेकर चलना पड़ेगा दोस्तों। जैसे कि यहाँ पे जो हिमाचल जीके में जो हिमाचल दर्पण की जो दोस्तों ये बुक है, इसमें थोड़ी सी मिस्टेक है, तो जब आप लोग इस किताब को पढ़ेंगे तो जो मिस्टेक्स आपको वहां पे लग रही हैं तो फिर वो आप लोग वहां पे जाकर ठीक कर सकते हैं। तो योगटा अकेडमी की बुक मैं इसलिए रिकमेंड करता हूँ क्योंकि दोस्तों ये एक तो छोटी सी बुक है और दोस्तों ये जो हिमाचल प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन दोस्तों जो पेपर कंडक्ट करवाते हैं उसके लिए स्पेशल बुक जो वो रहती है और इसमें दोस्तों एचएस जैसा भी इसमें जो कंटेंट है वो रहता है। तो जब आप लोग इन दोनों किताबों को पढ़ेंगे तो फिर आपको किसी भी प्रकार की कोई भी कमी नहीं रहेगी। तो इसके बाद दोस्तों हम लोग बात करते हैं जनरल नॉलेज की, जैसे कि हमने नंबर दो पे पढ़ा था तीस नंबर का। तो इसके लिए दोस्तों जीके के लिए आप लोग क्राउन सामान्य ज्ञान की किताब पढ़ सकते हैं या फिर आप लोग जो भी आपके पास किताब है, चाहे वो अरिहंत की किताब है, चाहे वो आपके पास लूसेंट की किताब है, जो भी आपके पास किताब है जीके की, उसे आप लोगों ने बहुत ही अच्छे तरीके से रीड करना है, एक एक शब्द को अच्छे तरीके से जो है वो रीड करना है दोस्तों। फिर बात करते हैं करंट अफेयर की दोस्तों। तो करंट अफेयर के लिए आप लोग कोई भी लेटेस्ट जो मैगजीन जो आपको अच्छी लगती है, जिसे आपको पढ़ना अच्छा लग रहा है, जिसमें आपको समझ में आना आ, आता है दोस्तों, तो उसे आप लोगों ने उस मैगजीन को आप लोगों ने ले लेनी है दोस्तों। और उसमें जो इंपॉर्टेंट चीज़ें होती है, चाहे वो पुरस्कार हो, चाहे पर्सनैलिटी हो दोस्तों, चाहे कोई इंपॉर्टेंट करंट अफेयर चल रहा हो, चाहे वो वर्तमान में कोई भी टॉपिक चल रहा हो, चाहे जैसे दोस्तों बहुत सारे जो सैन्य अभियान होते हैं उनको भी आप, सैन्य अभ्यास जो होते हैं उनको भी आप लोग उस मैगजीन्स में देख सकते हैं। और इसके बाद दोस्तों आप लोग क्या कर सकते हैं, इसके साथ फिर दोस्तों आप लोग यूट्यूब पे कोई अच्छा सा चैनल देख लें जहां पे आपको समझ में आ रहा है, तो उन दोनों चीज़ों को कंबाइन करके आप लोग शॉर्ट नोट्स बना सकते हैं, ताकि आप लोग जो करंट अफेयर को अच्छे तरीके से पेपर में जाके कर सकें। फिर बात करते हैं दोस्तों हिंदी की। हिंदी की किताब के लिए सबसे पहले आप लोग NCERT की किताब को अच्छे तरीके से रीड कर लें। अगर आप लोगों की हिंदी कमजोर है, बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो इंग्लिश मीडियम में रहते हैं लेकिन हिंदी उनके अच्छे से नहीं होती है, तो इसके लिए दोस्तों आप लोग जो अब पहले NCERT किताब से शुरुआत कर सकते हैं। और इसके बाद दोस्तों अगर आप लोग चाहें तो सामान्य हिंदी जो है महेश कुमार बर्नवाल की किताब है, बहुत अच्छी किताब है, इसे आप लोग जो है वो पढ़ सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप लोग चाहते हैं कि इतना आप नहीं पढ़ना चाहते हैं तो इसके लिए मैंने एक बुक भी रिकमेंड की थी, इसका मैंने रिव्यू भी किया हुआ है। तो इस किताब जो क्लास नोट्स है मैडम के, बहुत अच्छे से इन्होंने टॉपिक्स को जो अब अरेंज करके लिखा हुआ है और बहुत अच्छे तरीके से चीज़ों को समझाया हुआ है। तो हिंदी के लिए आप लोग इस किताब को पढ़ सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों इंग्लिश की। तो इंग्लिश के लिए आप लोग यहाँ पे एग्जाम कार्ड की दोस्तों ये बुक है easy to learn English journal, ये आपको ऑनलाइन किताब जो मिल जाएगी, हंड्रेड परसेंट गारंटी देते हैं कि इनकी किताब को अगर आप लोग रीड करोगे तो आपका सिलेक्शन पक्का हो जाएगा। तो इस किताब को लेकर दोस्तों ये हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषा में लिखी गई है। अगर आपके पास लूसेंट की इंग्लिश की बुक है तो आप वो लोग उसे भी ले सकते हैं। अगर आप लोग चाहते हैं कि स्पेशल इंग्लिश की किताबों के ऊपर ही रिव्यू किया जाए तो वो मैं उसके ऊपर भी कर दूंगा। मेरे पास किताबें हैं जिन मैं आपको बता सकता हूं कि कौन सी किताब में क्या क्या है। तो आप लोग चाहें दोस्तों, मैंने बहुत सारी इंग्लिश की किताबें भी पढ़ी हैं और उसमें जब मैंने बहुत सारी किताबें पढ़ी तो मुझे ये किताब बहुत अच्छी लगी, इसलिए मैंने आपको ये रिकमेंड की है। तो यहाँ पे मैंने आप लोगों को किताबें भी बता दी, Syllabus भी बता दिया। फिर भी दोस्तों अगर हमने हमसे कोई इन्फॉर्मेशन छूट गई है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर टाइप कर सकते हैं। दोस्तों इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ तो यही रहेगी कि आपने पेपर वन और पेपर टू को बहुत ही अच्छे तरीके से तैयार करना है। इसके लिए आप लोगों ने Syllabus के अकॉर्डिंग जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है उनको ही स्टार्ट कर देना है। दोस्तों अगर आप लोग देखें आज जैसे तीन मई को जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है, इसके लिए दोस्तों आप थर्टी डेज या फोर्टी डेज का टारगेट बनाएं कि चालीस दिन में मैंने इतना Syllabus जो है वो कंप्लीट करना है, पेपर वन की तैयारी करनी है और साथ ही साथ दोस्तों आप लोगों को पेपर टू की भी तैयारी करनी पड़ेगी। आप ऐसा नहीं कर सकते हैं कि पेपर वन की तैयारी करेंगे और पेपर टू की तैयारी आप तब करेंगे जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा, ऐसा नहीं दोस्तों। जब आप लोग ऐसा करेंगे तो फिर सब्जेक्टिव पेपर जो होगा आपका, जो आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड जो आपका पेपर होगा, तो कहीं ना कहीं आप लोग पीछे रह जाएंगे। इसलिए दोस्तों सब्जेक्ट तो आपको वही, वही रहेंगे जो आप लोग पहले से पढ़ रहे थे, लेकिन दोस्तों यहाँ पे तैयारी करने का जो तरीका होगा वो थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा, माइंडसेट चेंज करना पड़ेगा। आप लोगों ने डरना नहीं है, कंफ्यूज नहीं होना है कि Syllabus चेंज हो गया तो अभी क्या हो जाएगा, कुछ भी नहीं होगा। आप लोगों ने अपने आप पर विश्वास रखना है और सोचना है, बैठना है कि आपके अंदर कितनी क्षमता है, आप किस लेवल तक जो वो काम कर सकते हैं, कितना काम कर सकते हैं। तो इन सभी चीज़ों को करते हुए अपनी तैयारी को अभी से आप लोग जो स्टार्ट कर देंगे। तो दोस्तों ये आज का वीडियो था। फिर भी अगर आपके मन में कोई प्रश्न है तो कमेंट बॉक्स में जरूर टाइप करें। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आप लोगों ने मुझे इतना समय दिया, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much, दिल से।